चलिए आज की क्लास से शुरुआत करते हैं। हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष की नियुक्ति की गई है और उससे संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान है, upsc prelims में कैसे क्वेश्चन पूछे गए 2023 में या उसके पहले, और यूपीएससी मेंस में क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं, उन सभी के ऊपर डिस्कस करेंगे। उसके पहले StudyON एजुकेशन ग्रुप की तरफ से, StudyON एजुकेशन परिवार की तरफ से आप सभी को ढेर सारी नए वर्ष की शुभकामनाएं। आई होप आने वाला समय आपके जीवन में खुशियाँ और सफलता लेकर आए। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो चर्चा में क्या होता, हाल ही में रविवार को जो है नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को जो है सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया, जिनका कार्यकाल अप्रैल 2026 से शुरू होने वाला है और उनका कार्यकाल पाँच वर्ष की अवधि के लिए होगा। फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करें तो इनका काम होगा केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व को साझा फार्मूले को सिफारिश करना, ठीक है, यानी इनका मतलब वित्त आयोग का। इसके अलावा सोलहवें वित्त आयोग के संदर्भ में कुछ प्रमुख शर्तें क्या है उनके बारे में चर्चा करें तो सबसे पहली शर्त है कर आय का विभाजन। तो आप देखेंगे संविधान के अध्याय एक भाग बारह के तहत केंद्र और राज्यों के बीच करों का वितरण की संबंधित सिफारिशें करना। इसके अलावा देखेंगे इसमें कर आय से राज्यों के बीच शेयरों का आवंटन भी शामिल है। दूसरा जो शर्त है सहायता अनुदान के सिद्धांत, यानी भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान नियंत्रित करने वाले सिद्धांतों की स्थापना करना। इसमें विशेष रूप से आप देखेंगे संविधान के अनुच्छेद 275 के तहत अनुच्छेद की खंड एक के तहत प्रावधानों का निम्नलिखित उद्देश्यों से अलग उद्देश्यों के लिए राज्यों को सहायता अनुदान के रूप में प्रदान की जाने वाली राशि का निर्धारण करना, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो तीसरी शर्त है स्थानीय निकायों के लिए राज्य निधि को बढ़ाना, यानी इसमें देखेंगे राज्य के अपने वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य के भीतर पंचायतों, नगर पालिकाओं के लिए उपलब्ध संसाधनों को पूरक बनाना, ये जो है इसका तीसरी शर्त है, ठीक है। यानी एक वर्ड में कहें तो राज्य की समेकित निधि को बढ़ाना ये इसका उपाय है, मतलब कौन-कौन से उपाय हो सकते हैं कि राज्य की जो संचित समेकित निधि है वो बढ़े। चौथा शर्त है तो आपदा प्रबंधन के वित्त पोषण का मूल्यांकन करना, यानी बात करें आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत बनाए गए फंड की जांच करना, सुधार बदलाव के लिए उपयुक्त सिफारिशें प्रस्तुत करना भी शामिल है सोलहवें वित्त आयोग के। इसके अलावा अब बात करें वित्त आयोग है क्या, तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देख लें तो इसकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है पाँच साल के कार्य के लिए। संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो आर्टिकल 280 के तहत स्थापित किया जाता है हर पाँच साल के लिए, ठीक है, राष्ट्रपति। और ये क्या है, संवैधानिक निकाय है। रिपोर्ट की बात करें तो रिपोर्ट जो है राष्ट्रपति वित्त आयोग की जो रिपोर्ट होता है पाँच साल में, वो क्या करता है, दोनों सदन के दोनों सदनों के सामने रखता है।
वित्त आयोग का प्राथमिक कार्य क्या है? प्राथमिक कार्य देखेंगे केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व वितरण के फार्मूलों की सिफारिश करना, ये इसकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है। पंद्रहवें वित्त आयोग की बात करें, इसका गठन 27 नवंबर 2017 को किया गया था। इसने अपनी अंतरिम रिपोर्ट जो है 1 अप्रैल 2020 से शुरू होने वाली छः वर्ष की अवधि के लिए कवर करते हुए सिफारिशें की थी। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश जो होती है आप देखेंगे 2025-26 तक मान्य है, ठीक है। इसके बाद सोलहवें वित्त आयोग का कार्यकाल चालू होगा। बात करें तो हस्तांतरण हेतु तो कुछ मापदंड अपनाए गए थे, जिसमें चौदहवां वित्त आयोग पंद्रह से बीस, पंद्रहवां वित्त आयोग पंद्रह से इक्कीस, पंद्रह, ठीक है, और पंद्रहवां आप देखेंगे तो पंद्रहवां वित्त आयोग देखेंगे तो इसमें है इक्कीस से छब्बीस, ठीक है। तो इसमें देखेंगे मानदंड की बात करें तो आय, दूरी, क्षेत्र, जनसंख्या, जनसंख्या, इसमें देखिए दो जनसंख्या, 1971 की जनसंख्या का आंकड़ा लिया गया था चौदहवां वित्त आयोग द्वारा। इसके बाद आप देखेंगे 2011 की जन-, जनसंख्या का वेटेज लिया गया है। इसके अलावा देखेंगे इसमें क्या जनसांख्यिकी प्रदर्शन, फॉरेस्ट एरिया कवर और फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी, टैक्स और राजकोषीय प्रबंधन में किए गए प्रयास, ठीक है, ये सब वेटेज है। इससे जो है क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है कि ये हस्तांतरण मापदंड अपनाए गए थे। अब बात करेंगे पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा की गई कुछ प्रमुख सिफारिशें। सबसे पहली सिफारिश थी केंद्रीय करों में राज्यों की हिस्सेदारी। तो आयोग ने वर्ष 2021 से 26 की अवधि के लिए केंद्रीय करों और राज्यों की हिस्सेदारी की बात करें 41% बनाए रखने का प्रस्ताव रखा। जो चौदहवें वित्त आयोग ने 42% की थी उसमें जो है 1% की कमी रखी और वो 1% का समायोजन का उद्देश्य यह था कि केंद्रीय संसाधनों को जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो नौ नवीन गठित केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके लिए हस्तांतरित करना, ठीक है। इसके अलावा बात करें राजकोषीय घाटा और ऋण स्तर, तो आयोग ने सिफारिश की थी केंद्र का लक्ष्य जो है 2025-26 तक राजकोषीय घाटे का जीडीपी का 4% तक सीमित करना, ये शामिल था। राज्यों के लिए 21 से 26 की अवधि के लिए के भीतर विभिन्न वर्षों के लिए जो जीएसडीपी है यानी सकल राज्य घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में विशिष्ट राजकोषीय घाटे की सीमा की सलाह दी थी। इसके अलावा देखिए प्रारंभिक चार वर्षों 21 से 25 के लिए स्वीकृत उधार सीमा जो राज्यों की दी जाती है पूरी तरह से उपयोग करने वाले राज्यों राज्य बाद के वर्षों के शेष राशि का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, यानी जो नहीं करने वाले राज्य हैं वो बाद के वर्षों के लिए जो शेष राशि मिलेगी उसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये सिफारिशें थी। अन्य सिफारिशों की बात करें तो उन्हें रक्षा और आंतरिक सुरक्षा से संबंधित सिफारिशें की थी, जिसमें आप देखेंगे रिपोर्ट में रक्षा और आंतरिक सुरक्षा के लिए आधुनिकीकरण निधि स्थापित करने का सुझाव दिया गया था। गैर व्याप्त यानी नॉन लैप्स फंड जो है और मुख्य रूप से भारत में समेकित निधि और अन्य स्रोतों के माध्यम से वित्त पोषित करना शामिल था। केंद्र प्रायोजित योजनाओं के बारे में वित्त आयोग ने पंद्रहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की थी कि सिफारिशों में वार्षिक सी, सी एस एस यानी कि जो बात करें तो केंद्र प्रायोजित योजनाएं की बात करें, आवंटन तीसरे पक्ष के मूल्यांकन, पारदर्शी फंडिंग पैटर्न, अनावश्यक योजनाओं को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने, ये सब जो है सिफारिश की गई थी।
ठीक है, यूपीएससी मेंस में एक क्वेश्चन पूछा गया, तेरहवें वित्त आयोग की अनुशंसा, यानी 2013 में पूछा गया था। अनुशंसा की विवेचना कीजिए जो स्थानीय स्तर पर वित्त व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए पिछले आयोग से भिन्न है। ठीक है, इसके अलावा कुछ फैक्चुअल जानकारी देख लें। सोलहवें जो फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष हैं कौन है? अरविंद पनगड़िया। ठीक है, अप्रैल 2026 इनका कार्यकाल नेक्स्ट पाँच ईयर्स के लिए जो है चलेगा। पहले जो वित्त आयोग थे उन्नीस सौ इक्यावन में देखेंगे तो केसी नियोगी थे। इसके अलावा पंद्रहवें वित्त आयोग यानी इसके पहले जो अभी वर्तमान में जिनका जो है 2026 तक है, एन के सिंह 2017 में इनकी नियुक्ति की गई थी। इसके पहले why we Reddy थे 2013 में। ठीक है, तो इनकी लिस्ट दी गई है जितने भी Finance commission Of India बने हैं पहले फाइनेंस कमीशन से सोलहवें फाइनेंस कमीशन तक, आप इनको देख सकते हैं। अब बात करेंगे कि यूपीएससी प्रीलिम्स में जो विगत वर्षों में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो लेटेस्ट जो प्रीलिम्स हुआ 2023 में उससे क्वेश्चन पूछा गया फाइनेंस कमीशन से। इसमें दिया है जननांकी निष्पादन, वन निष्पादन, पारिस्थितिकी शासन में सुधार, स्थिर सरकार, कर राजकोषीय प्रयास। इसमें बताना है कि समस्त कर अवक्रमण के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग ने उपयुक्त में कित, कितने को जनसंख्या, क्षेत्रफल, आय में अंतर के अलावा निष्कर्ष रूप में प्रयुक्त किया। तो आपको बताना है इसमें कितने को प्रयोग किया। तो आप देखेंगे केवल तीन को प्रयोग किया है। ठीक है, अब देखिए तीन, आपने तीन को कैसे प्रयोग किया है, अब आप इसमें देखिए क्या क्या शामिल है। इसमें देखिए आय, क्षेत्रफल, जनसंख्या, जनसांख्यिकी प्रदर्शन, वन आच्छादन, वन पारिस्थितिकी, कर राजस्व प्रयास। ठीक है, अब इसमें देखिए क्या भिन्न है। शासन में सुधार कहीं लिखा गया है, स्थिर सरकार कहीं लिखा गया है नहीं, तो एक दो पाँच यानी केवल तीन का ही प्रयोग किया है जनसंख्या, क्षेत्रफल और आय के अलावा। ठीक है, क्लासेस की पीडीएफ चाहिए तो अब आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सअप पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्लासेस पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।